ग्यारे बरस तक माता रुकमणी ने प्रायास्चित की अपने पाप का गुरुजी के साथ जोगदारी हो गई वो जान भूज के नहीं की पानी पीना कोई बुरी बात नहीं है पर बिना गुरुजी की पूजा के बिना भगवान को पूछे पानी पी लिया भगवान और पती देव ये अगर मौजूद नहीं है तो अलग बात है पर सामने मौजूद है तो पत्नी का इतना फर्ज तो अवश्य ही बनता है कि वो पती को कहकर ख्वाए पिये लीजी जल पीलो बोजन करलो नास्ता करलो अरे पती कहे दें कि भई मेरा हो चुका है मुझे प्यास नहीं है तुम ले लो तो लीजी अच्छा नुक्षान क्या हो गया नुक्षान क्या हुआ ये बताने पती को पूछ लिया तो घाटा पड़ा क्या सास को पूछ लिया घाडा क्या पड़ा जरुवत है तो दुनिया भर के फ्रीज में बोटल रखियें, पीलो, एक सेकंड में अपन पीलेंगे, घाटा, केवल मान मर्यादा से ही सारे धर्म निवह जा सकते हैं, घाटा कुछ नहीं है, एक सेकंड पहले पीना क्या और बाद में पीना क्या, पर किसी को सर्ताज पहनाने से जब हमें सब कुछ प्राप्त हो सकता है, तो पहना देना चाहिए, सास को सासु मा बना के रखो, ससुर जी को ससुर जी बना के रखो, पती को पतनी को पतनी जी बना के रखो, तो घर अपने आप स्वर्ग स्थापित हो जाता है, फिर घर घर नहीं स्वर्ग स्थापित हो तुम क्या बोलती हो अपने पती को ओ ओ ओ ओ तो ओ जो है वो तुमारा और गुरु जी से ले लो थोड़ा सा ओ जी इतना कहते हो बस हो गया काम करता ओ जी कहते से ही प्रतिवी राचोहान हो जाएगा वो अच्छा सुनो ना सम्मान ऐसी चीज है कि ये आदमी को बिना फूले रहने देती नहीं है सम्मान ऐसी चीज है और ये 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 जो खाली डिब्बे हैं इनको सम्मान होना कदम कदम पे ससुराल जाएगे तो पंदरभीस लोग होना जी जा जी कैसे जी जा जी कब आएगे जीजा जी खवक है, जीजा जी बड़े दिनों में, जीजा जी, ओ जीजा पैंट में से बाहर हुआ जा रहा, तब इसको अच्छा लगे ससराल में, और ऐसे जीजी, ऐसे बहन आवे घर पे, तो कम से कम पांच लोग होना, ताही कवाई, ताही कैसा है, अच्छा ताही वो कैस पावने कैसे, कुबरी कैसे, महमान कैसे, ताही को भी मन करता है बार बार आने का माई के चलो, माई के चलो, माई के चलो, ताही आके बैठी, थेला खुदी रख दिया, और गोदी में जो गुड्डू था वो भी खुदी बेड पर उतार दिया, कोई पूछने वाला नहीं ह नहीं कहते है मैं नहीं आउंगे दिवाले में